एक, क्या आप इसके बारे में जानते हैं कि इटली के एरालिया में रेत का महल बनाना कानून के खिलाफ है? यदि आप कभी भी इटली के अराकलिया में छुट्टियाँ मनाने जाते हैं तो बेझिझक धूप वाले समुद्र तट पर टहलें और पानी में चारों ओर छींटे मारें। लेकिन सुनिश्चित करें कि कभी भी बालू का किला न बनाएँ, क्योंकि राइटर के अनुसार यह अवैध होगा। नंबर दो, क्या आप जानते हैं कि नरभक्षी खरगोश होते हैं? जी हाँ, नरभक्षी खरगोश उत्तरी अमेरिका में मौजूद हैं। हम खरगोशों को प्यारे छोटे जीव के रूप में सोचते हैं जो गाजर को कुतरते हैं, लेकिन ये पता चला है कि ऐसे खरगोश हैं जो न केवल मांसाहारी हैं, वे नरभक्षी भी हैं। 2018 में नॉर्थवेस्टर्न नेचुरलिस्ट में प्रकाशित शोध के अनुसार कनाडा के यूकोन में स्नोशू खरगोशों को उल्लू, लिंक्स और यहाँ तक कि अन्य खरगोशों के सड़ते हुए शवों को खाते हुए देखा गया था। और जाहिरा तौर पर वे अलग अलग घटनाएँ नहीं थीं, क्योंकि जब निष्कर्ष सार्वजनिक हो गए तो दुनिया भर के लोग जंगली और पालतू खरगोशों के समान व्यवहार की रिपोर्ट करने के लिए आगे आए। नंबर थ्री पार, क्या आपको पता है कि कनाडा के एक शहर के निवासी जहरीली सी फूड सॉस के कारण रेस्पिरेटर मास्क पहनते हैं? बहुत से लोग गर्म गर्मी के महीनों के लिए तत्पर हैं, लेकिन सेंट मैरी, न्यूफाउंडलैंड के क्षेत्र में रहने वालों के लिए गर्मी अपने साथ एक भारी बदबू लेकर आती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि एक फैक्ट्री जो सालों पहले बंद हो गई थी, उसने सी फूड सॉस के वत्स को पीछे छोड़ दिया, जो संभावित रूप से विषाक्त होने की स्थिति में था। परित्यक्त कारखाने से निकलने वाली गंध इतनी खराब होती है कि स्थानीय लोगों को कभी-कभी एन पचानवे श्वासयंत्र मास्क पहनना पड़ता है। रेजिडेंट म्यूरियल वेलन ने सीबीसी को बताया, जब गंध शुरू होती है तो मुझे अंदर आना पड़ता है, अपनी खिड़कियां और अपने दरवाजे बंद कर लेने पड़ते हैं और एक कैदी की तरह अंदर रहना पड़ता है। चार, एक आदमी ने एक बार पूरा हवाई जहाज खा लिया। क्या आप इस पर विश्वास करते हैं? जी हाँ, लोगों के चढ़ने का इंतजार कर रहा हवाई जहाज। पागल तथ्य 1978 में मिशेल लोटिटो नाम के एक फ्रांसीसी व्यक्ति ने एक असामान्य प्रयास शुरू किया। उसने सेसना 150 हवाई जहाज खाना शुरू कर दिया। लोटिटो ने खतरनाक वस्तुओं को खाने के लिए एक असामान्य सहनशीलता विकसित की जब वह 9 साल का था, पिका नामक स्थिति के कारण, जो गैर पोषक वस्तुओं के लिए भूख की ओर जाता है। अपने धातु से भरे भोजन को पूरा करने में उन्हें दो साल लगे। उन्होंने 1980 में आखिरी हवाई जहाज का उपभोग किया। नंबर फाइव, कमाल की बात है कि डॉक्टरों को एक आदमी की नाक के अंदर एक दांत उगता हुआ मिला। सुनने में ये संदिग्ध प्रतीत होता है, लेकिन जब एक उनसठ वर्षीय व्यक्ति डेनमार्क के यूनिवर्सिटी अस्पताल आरहूस में दो साल तक जमाव और बहती नाक से पीड़ित होने के बाद दिखा, तो डॉक्टरों को कुछ अप्रत्याशित लगा, एक दांत। आईएफएल साइंस के अनुसार डॉक्टरों ने देखा मरीज का सेप्टम नाक के बीच में उपास्थि पुल बाईं ओर मुड़ा हुआ था और उसकी नाक गुहा में एक द्रव्यमान दर्ज किया गया था। जब उन्होंने एक स्कैन किया तो ये पता चला कि रुकावट एक इंट्रानेजल दांत के कारण हुई थी जो उसकी नाक के अंदर फट गई थी। सर्जरी के दौरान द्रव्यमान को हटा दिया गया था और एंटीबायोटिक्स और नाक की लवण सिंचाई के एक छोटे से दौर के बाद आदमी की नाक दांत मुक्त थी।